दोस्तों नमस्कार, Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों गवर्नमेंट की तरफ से कुछ बड़ा अपडेट आया है, ठीक है। ये पेंडेमिक में सबसे ज़्यादा जो इफेक्टफुल रहे हैं SECTOR, ठीक है, उनके लिए एक राहत भरी खबर है। तो वो क्या राहत भरी खबर है, कौन-कौन से SECTOR सबसे ज़्यादा इफेक्ट हुए हैं इस पेंडेमिक से, जो सेकेंड वेव आई है उससे, ठीक है, तो उसके लिए कुछ अनाउंसमेंट है, वो ये न्यूज़ हम कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को हम फटाक से स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को यही बोलूँगा, Profit guru channel पर अगर आप नए हो तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाइए दोस्तों। नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों upstox, Angel broking और एलाइस ब्लू का डीमेट अकाउंट का लिंक दिया है, वहाँ पर जाइए, फ्री में डीमेट अकाउंट ओपन करिए और आप हमारे साथ Nifty, bank Nifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग करिए। तो चलिए जो न्यूज़ है दोस्तों उसको कवर कर लेते हैं। अब देखिए the economic time की साइट के ऊपर लाया हूँ, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है India plan stimulus package for the sector worst affected by second wave. मतलब दोस्तों यहाँ पर सीधा सीधा लिखा हुआ है कि जो एक राहत पैकेज रहता है, ठीक है, यहाँ पर वो प्लान किया जा रहा है, ठीक है। अब जब फर्स्ट वेव में प्लान ये राहत पैकेज दे दिया गया था, then second में भी जो सबसे ज़्यादा SECTOR इफेक्ट हुआ है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो effect sector worst affected by second wave, मतलब जो सेकंड वेव में इफेक्टेड हुआ है उसको अब यहाँ पर क्या सेकंड वेव के अकॉर्डिंग यहाँ पर स्टिमुलस पैकेज दिया जाएगा। यहाँ पर अपडेशन देखेंगे तो दोस्तों आज मॉर्निंग का ही देखने को मिल रहा है, ठीक है। Then उसके बाद आप देखेंगे India is primary stimulus package of sector worst affected by deadline corona virus wave, ठीक है, aiming to support and economy. मतलब दोस्तों ये सभी SECTOR आप लोगों को पता है कि किस प्रकार से इकोनॉमी को सपोर्ट करते हैं। अगर इसमें से एक भी SECTOR काफ़ी ज़्यादा क्या हुआ है दोस्तों, डैमेज हुआ होना, तो काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है गवर्नमेंट को। क्यों? क्योंकि इकोनॉमी को बड़ी मुश्किल से इन्होंने रिकवरी करके लाए थे, जीडीपी को काफ़ी अच्छी तरीके से रिकवरी करके लाए थे। Then अब ये SECTOR अगर इफेक्टेड हो जाएगा तो वहाँ से उसको रिकवर करने में काफ़ी समय लगेगा। Then अगर वो लेट इफेक्ट मतलब रिकवर होगा तो फिर इकोनॉमी और जीडीपी भी लेट रिकवर होगी। तो जिसके लिए दोस्तों यहाँ पर जो पैकेज है वो इन सेक्टरों को दिया जाएगा। अब धीरे धीरे करके वैसे तो दोस्तों कहीं कहीं राज्यों के कहीं कहीं शहरों में क्या धीरे धीरे लॉकडाउन खुलने लगा है, तो ये एक तो पॉजिटिव न्यूज़ है, ठीक है। Then support करने की बात है कि इकोनॉमी को सबसे इम्पोर्टेंट सपोर्ट कहाँ से मिलता है। Then जैसे कि अब यहाँ बात करते हैं the finance minister. अब यहाँ पर गवर्नमेंट और फाइनेंस मिनिस्टर दोनों यहाँ पर क्या कर रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर प्रॉपर तरीके से प्लान बना रहे हैं। तो आपको हो सकता है कि एक या दो महीने में या लगभग तीन महीने में ये पैकेज आते हुए देखने को मिले। तो अब देखिए जो इफेक्टेड सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ जो, अ, SECTOR जैसे टूरिज्म, टूरिज्म पूरा ब्लॉक है, आपको पता है टूरिज्म पूरी तरीके से ब्लॉक है। अब गवर्नमेंट को सबसे ज़्यादा टूरिज़्म से ही पैसा मिलता है, जैसे कि बहुत सारे राज्यों में बड़े-बड़ी जगह है दोस्तों घूमने के लिए, ठीक है, वहाँ पर आप कुछ फीस पे करते होंगे जैसे जाने के लिए, या वहाँ पर कुछ जैसे मान, ठीक है, तो वो फीस तो आधी गवर्नमेंट को जाती है, ठीक है, और आधी उस राज्य के गवर्नमेंट पास जाती है। तो ऐसा यहाँ पर टूरिज़्म का, ठीक है। अब देखेंगे टूरिज़्म के बाद दोस्तों हॉस्पिटलिटी, हॉस्पिटलिटी जो इंडस्ट्री है सबसे ज़्यादा डैमेज दोस्तों हमारा हेल्थ केयर सिस्टम हुआ था, ये आप लोगों को पता है, ठीक है। जैसे कि ऑक्सीजन की कमी आई थी, तो हो सकता है कि गवर्नमेंट अच्छे बड़े-बड़े प्लांट अपने देश में विकसित करवा दे ऑक्सीजन के, तो ये चीज़ें हमारे लिए काफ़ी अच्छी हो जाती है। Then also with small and medium size companies, मतलब जो छोटी और मीडियम साइज की जो कंपनीज है उनको भी यहाँ पर प्रॉपर तरीके से क्या दिया जाएगा, ध्यान दिया जाएगा दोस्तों। अब सबसे बड़ी बात ये दोस्तों, इंडस्ट्री एरिया, ठीक है, जो अभी पूरी तरीके से ब्लॉक है लॉकडाउन के कारण, इंडस्ट्रियल एरिया का साथ साथ अगर मैं बात करता हूँ तो उसमें जो लेबर काम करती है, ठीक है, वो लेबर भी अभी बैन है। अब वो लेबर्स के लिए दोस्तों गवर्नमेंट को कुछ ना कुछ यहाँ पर चीज़ें देखनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि लेबर्स का भी बहुत सपोर्ट रहता है। अगर लेबर को अभी कुछ नहीं मिला तो जब इंडस्ट्री एरिया ओपन होगा तो वो वहाँ पर कैसे आ पाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए भी दोस्तों गवर्नमेंट को जल्द से जल्द ही ये पैकेज का अनाउंसमेंट करना पड़ेगा। अब देखिए जो फोरकास्ट निकल के आया, ठीक है, फाइनेंशियल ईयर मतलब अभी करंट का जो एक अप्रैल तक की ग्रोथ हमें देखने को मिल रही थी, ठीक है, किसकी, इकोनॉमी की, क्या थी, डबल डिजिट ग्रोथ थी, लेकिन अभी उसमें हमें स्लो डाउन देखने को मिला है। अब वो स्लो डाउन, अब यहाँ पर देखिए अगर मैं बात करता हूँ expect India economy to expand 12.5%, मतलब दोस्तों इतना अनुमान लगा के हम बैठे थे कब, दिस ईयर टू मार्च, मतलब दोस्तों मार्च तक। लेकिन अब अगर हम जुलाई का फोरकास्ट देखें, ये जुलाई का मतलब इतना अनुमान लगा के बैठे थे, तो जुलाई तक दोस्तों कंट्री की जो देखिए कंट्री सेंट्रल बैंक प्रोजेक्ट जो ग्रोथ है वो साढ़े दस परसेंट तक रहने का यहाँ पर अनुमान है। तो जो इकोनॉमी डबल डिजिट ग्रोथ में आ चुकी थी वो रहेगी तो डबल डिजिट में ही, लेकिन दोस्तों थोड़ी सी हमें स्लो डाउन देखने को मिलेगी। तो इससे एक बार फिर से हमें हमारे देश की जीडीपी इकोनॉमी पे इफेक्ट पड़ते हुए देखने को मिलेगा। अब आप लोगों को फोकस क्या करना है, जैसे कि मैंने पांच ऑलरेडी इससे पहले जो वीडियो अपलोड किया दोस्तों कि ये पांच स्टॉक दोस्तों आप लोगों को काफ़ी अच्छा रिटर्न देंगे। तो उसमें ऐसे स्टॉक है दोस्तों जो इस लॉकडाउन के ओपन होने के बाद क्या काफ़ी अच्छा रिटर्न देंगे। जैसे अगर मैं बात करता हूँ तो थिएटर्स आप लोगों को पता है, होटल्स, होटल्स की मैं बात करता हूँ, टूरिज़्म, टूरिज़्म की मैं बात करता हूँ, जो बड़े-बड़े एरिया है जहाँ पर काफ़ी बड़ी-बड़ी जगह है घूमने लायक, ठीक है, तो इससे रिलेटेड ही वो स्टॉक है। तो आप लोग उन पे फोकस करिए जो आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी बात हो सकती है। एक एक बार हम और देख लेते हैं कि उन SECTOR में हमें काफ़ी अच्छा मोमेंटम कैसे मिलेगा।
तो दोस्तों सबसे टूरिज्म पैकेज बांटने वाला ये स्टॉक, ठीक है, जिसका नाम है आईआरसीटीसी, ये एक कॉरपोरेशन कंपनी है। आप इस पे भी एकदम लग के फोकस कर सकते हो। इस स्टॉक के बारे में मैं आज के दिन दूसरी बार आप लोगों को अपडेट कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये सबसे ज़्यादा इस SECTOR में मतलब एक एक्टिव ट्रेडर स्टॉक है, हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग इस पे फोकस कर सकते हो। दोस्तों स्पाइस जेट कंपनी की अगर मैं बात करता हूँ तो आप लोगों को पता है कि काफ़ी बड़ी ये कंपनी है दोस्तों, यहाँ पर फ्लाइट वाली, ठीक है। तो जिसके कारण अगर हम देखें तो इस कंपनी पे भी आप फोकस कर सकते हो। जैसे कि आप स्टॉक का बावन बिग का हाई, बावन बिग का लो देख सकते हो, ठीक है। तो इस कंपनी पे भी आप अगर अच्छी तरीके से फोकस करोगे तो आप लोगों को, जैसे कि ये हो गया, ठीक है, इंडिगो हो गया, ये दोनों कंपनी पे आप एकदम बढ़िया तरीके से फोकस करके चलिए, जो आप लोगों को काफ़ी अच्छी तरीके से रिटर्न आगे देंगे। प्रॉपर स्टडी भी करिएगा। अब दोस्तों होटल्स कंपनियां में जैसे आप देख सकते हो the Indian hotel company limited, ठीक है, होटल बिजनेस में इस कंपनी को आप फोकस में रख के चल सकते हो, जो आप लोगों को आगे काफ़ी अच्छा मोमेंटम जनरेट करके दे सकती है। जैसे कि आप यहाँ पर भी देख सकते हो बावन बिग का है, बावन बिग का लो, काफ़ी इंटरेस्टिंग देखने को मिल रहा है, ठीक है। वॉल्यूम की मैं अगर बात करता हूँ तो वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, एक करोड़ सात लाख क्वांटिटी का। तो इस इंडियन होटल कंपनी के बारे में भी दोस्तों, क्योंकि इसका जो बिजनेस था काफ़ी डैमेज हुआ था इस लॉकडाउन में, ठीक है, तो आप लोग इन पर भी प्रॉपर तरीके से फोकस कर सकते हो। दोस्तों मैं मीडिया SECTOR की बात करता हूं तो पीवीआर और इनॉक्स, तो जैसे पीवीआर को मैं आप बता रहा हूं, जैसे कि आप देख सकते हो इसके बारे में ऑलरेडी मैं आज के दिन ये दूसरी बार आप लोगों को अपडेट कर रहा हूं, क्योंकि जो न्यूज़ आया है, ठीक है, वो न्यूज़ के अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को एक बार फिर से अपडेट कर रहा हूं। तो आप देख सकते हो आज भी इस स्टॉक ने साढ़े तीन परसेंट की तेजी दिखाई। बाकी इसका बावन बिग का हाई और बावन बिग का लो देखेंगे, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, करीबन आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पर अठारह लाख के करीबन यहाँ पर आप लोगों को इसमें वॉल्यूम देखने को मिलेगा। तो पीवीआर और इनॉक्स दोनों कंपनियों को आप क्या कर सकते हो दोस्तों, फोकस में रख के चल सकते हो। तो दोस्तों ये स्टॉक बीआईपी इंडस्ट्री लिमिटेड, आप लोगों ने देखा होगा, आप टू, टूरिस्ट पे जाते हो जब आप लोगों के हाथ में कुछ ना कुछ रहता है, एक बैग, तो वो ये कंपनी क्या करती है, इसका मैन्युफैक्चरिंग करती है, प्रोडक्शन करती है। तो इस कंपनी का बिजनेस भी दोस्तों अभी थोड़ा कम हो गया था। क्यों? क्योंकि दोस्तों उतनी सेल इसकी नहीं हो रही थी जितने आगे हमें देखने को मिल रही थी। लेकिन अब ये सभी चीज़ें डबल से ओपन होगी, एक बार फिर से हमें इस प्रकार की इस कंपनी की सेल्स ग्रोथ बढ़ते देखने को मिलेगी। तो बीआईपी इंडस्ट्री को भी आप फोकस में रखिए। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर भी आपको बावन बिग का हाई, बावन बिग का लो देखने को मिल रहा है। काफ़ी इंटरेस्टिंग हमें ये इस स्टॉक का भी मूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों ये जितने भी कंपनियां मैंने आप लोगों को अपडेट की है, ठीक है, ये एक एग्जाम्पल है। इनके रूप में दोस्तों बहुत सारी कंपनी इनके कंपेयर में, तो आप वो कंपनियों को भी अच्छी तरीके से फोकस में रखिए, उनमें भी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। और दोस्तों इन कंपनियों को सबसे ज़्यादा फ़ायदा जब होगा जब वो स्टिमुलस पैकेज, जो राहत पैकेज है, वो मार्केट में जल्दी ही लॉन्च हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोगों को न्यूज़ अच्छा लगा हो, ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो प्लीज़ दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आप लोगों के लिए इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहते हैं। Thank you दोस्तों।